हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एनिमे की इस दुनिया में। तो इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हम एक नन्ही सी प्यारी सी छोटी बच्ची को एक ड्रैगन से बचकर भागते हुए देखते हैं, जहां वो ड्रैगन उसके ऊपर अटैक करने वाला था कि एनोस उस ड्रैगन को अपने मैजिक से खत्म कर देता है। तभी वो लड़की एनोस को भैया कहकर बुलाती है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि उस लड़की का नाम भी एरकेना होता है। इसके बाद एनोस एरकेना के सर पर हाथ सहलाकर उसे शांत करता है और बताता है कि ये ड्रैगन्स मेरे पीछे आ रहे हैं। अच्छा यही रहता कि मैं तुम्हें विलेज के अंदर छोड़कर आ जाता, लेकिन मैं ना तुम्हारे साथ रहना चाहता था क्योंकि सिर्फ तुम ही मेरी फैमिली हो। ये सुनकर एरकेना एनोस को गले लगा लेती है और उसके बाद एनोस उसे लेकर वापस अपने घर लौट जाता है। लेकिन ई का भाई साहब, तभी हम देखते हैं कि ये तो असल में एनोस का एक सपना होता है और आंखें खोलती एनोस देखता है कि उसके साइड में एरकेना सोई हुई होती है, वो भी बिना किसी कपड़ों के। जो देखकर एनोस उससे पूछता है, अरे ओ तुम मेरे बेड पर कब आ गई? जिसके जवाब में एरकेना बताती है कि जैसे ही तुम सो गए थे उसके बाद आ गई। और उसी वक्त रूम में मीशा और साशा भी आ जाते हैं, जो एनोस के साइड में एरकेना को बिना कपड़ों के देखकर एकदम हैरान हो जाते हैं। और तभी साशा पता नहीं मन ही मन काफी सारे ख्याली पुलाव पकाने लगती है, मगर फिर एरकेना कहती है, अरे ओ रुको रुको, मैं एनोस की खोई हुई यादें वापस ला रही थी। मैंने सुना था कि दोबारा पैदा होने के बाद एनोस ने अपनी याददाश्त खो दी थी, इसीलिए मैं अपनी पावर्स की मदद से उसकी याददाश्त वापस लाने की कोशिश कर रही हूँ। ये सुनकर साशा पूछती है कि अगर ऐसी बात है तो तुम उसके साथ बेड में बिना कपड़ों के क्यों सो रही हो? जिसके जवाब में एरकेना कहती है, अरे डोबी, मैं एक गॉड हूँ, इसीलिए बिना कपड़ों के मैं उसकी बॉडी से बेहतर कनेक्ट कर सकती हूँ। अच्छा जी अच्छा, ये भी ठीक है। फिर तो फिर वहीं अगले सीन में एनोस एरकेना से पूछता है कि क्या मैंने आज जो सपना देखा वो मेरा पास्ट था? जिस पर एरकेना वापस से पूछती है कि तुमने सपने में देखा क्या था? जिस पर एनोस बताता है कि मेरे सपने में एक छोटा बच्चा था और अपनी छोटी बहन के साथ में रह रहा था, लेकिन मुझे ये तक याद नहीं कि उस वक्त मेरे पेरेंट्स कौन थे, पर मेरी माँ मुझे पैदा करने के बाद ही गुजर गई थी, इसलिए हो सकता है कि हम दोनों सगे भाई बहन ना हो। ये सुनकर एरकेना कहती है कि हो सकता है कि मुझे मेरी पावर्स पर पूरा कंट्रोल ना हो, लेकिन आगे तुम्हें धीरे धीरे सब याद आने लगेगा। और ये सुनकर एनोस सोचता है कि क्या यह सिर्फ एक इत्तेफाक है कि मेरी छोटी बहन का नाम भी एरकेना ही था। तभी साशा एनोस से पूछती है कि वैसे तुम हम दोनों से क्या बात करना चाहते थे? जिस पर एनोस कहता है अरे हाँ, उस दिन जब तुम दोनों ने अपनी बॉडी को मर्ज किया था तब कुछ लोग तुम्हें गॉडेस ऑफ एब्सर्डिटी बुला रहे थे, जो सुनकर एरकेना बताती है कि गॉडेस ऑफ एब्सर्डिटी पहली ऐसी गॉड है जो बाकी गॉड्स के खिलाफ गई थी। उसकी डिमोनिक आइस ऑफ डिस्ट्रक्शन सभी तरह के मैजिक को खत्म कर सकती है और सभी चीजों को दोबारा से क्रिएट भी कर सकती है। मैं खुद उससे कभी मिली तो नहीं हूँ, लेकिन अगर तुम सच में गॉडेस ऑफ एब्सर्डिटी हो तो मैं तुम्हें एक हद तक पहचान लूंगी। तो यह सुनकर मीशा और साशा फिर से वही मैजिक करके ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं और अपनी डिमोनिक आईज ओपन करते हैं, जो देखकर एरकेना कहती है कि मैंने जरूर ये कहीं ना कहीं तो देखा है, शायद अपना डिवाइन नाम भूलने से पहले देखा होगा। हो सकता है कि सभी गॉड्स के खिलाफ जाने के बाद गॉडेस ऑफ एब्सर्डिटी एक डीमन बनकर पैदा हुई हो ताकि वो डीमन किंग ऑफ टायरनी के साथ काम कर सके, लेकिन शायद फिर हालातों के चलते उसकी बॉडी दो पार्ट्स में डिवाइड हो गई हो। आगे एनोस कहता है कि अगर ये बात सच है तो इसका मतलब हम दोनों 2000 साल पहले कभी ना कभी मिले हैं। फिर वो मीशा से पूछता है कि क्या तुम्हें याद है जब हम पहली बार मिड हेस के अंडरग्राउंड सिटी में गए थे, वहां पर तुमने बोला था कि तुम्हें यह जगह जानी पहचानी लग रही है क्योंकि तुमने उसे किसी डॉक्यूमेंट में देखा था, लेकिन वो सिटी तो 2000 साल पहले की सिटी की कॉपी है, इसलिए यह भी हो सकता है कि यह तुम्हारी पिछली लाइफ की यादें हो, और ये भी हो सकता है कि जब हम वापस से पैदा हुए तब हमसे हमारी मेमोरीज को चुरा लिया गया हो। अगर हम अपनी मेमोरीज को धीरे धीरे करके वापस लाएं तो उस दुश्मन का पता लगा सकते हैं। उसी वक्त एरकेना कहती हैं कि एक ऐसा गॉड है जो ड्रीम्स को कंट्रोल कर सकता है और उसका नाम लीबर शैंड है। माना जाता है कि वो ड्रैगन गॉड के किंगडम में है, जिस पर एनोस कहता है कि अगर ऐसी बात है तो चलो वहाँ चलते हैं और साथ ही हम जजमेंट सिलेक्शन को भी तबाह करने वाले हैं। और फिर यहाँ पर सीन कट होता है और अगले सीन में हम हीरो एकेडमी में देखते हैं, जहाँ एनोस अचानक से सभी स्टूडेंट्स के सामने आकर कहता है कि सुनो तुम सब लोग, अभी मैं तुम लोगों का टेम्पररी टीचर एनोस हूँ। और यह सुनते ही काफी सारे स्टूडेंट्स की वहीं फट जाती है और वो आपस में बात करने लगते हैं कि अरे हमने तो इसे काफी कुछ उल्टा सीधा बोल दिया था, पता नहीं अब हमारा क्या होगा। जिस पर एनोस कहता है अरे तुम सब लोगों को डरने की जरूरत नहीं है, मुझे हर एक बात काफी अच्छे से याद है कि तुम सबने क्या, कब और कैसे किया था। और ये सुनकर तो अब सारे स्टूडेंट्स की और ज्यादा फट जाती है और वो सोचते हैं कि अब तो हमें काफी बेरहमी से टॉर्चर किया जाने वाला है। लेकिन एनोस उनकी बातों को इग्नोर करके कहता है कि कुछ दिनों पहले ही अंडरग्राउंड का सच सामने आ गया है। हमें पता चला है कि वहां पर रहने वाले ड्रैकोनाइट्स ही उस अटैक के पीछे थे और इसलिए आज हम उनके देश में जाने वाले हैं। तभी एक लड़की पूछती है कि क्या हम उनसे लड़ने के लिए जा रहे हैं, जिसके जवाब में एनोस कहता है कि नहीं, सभी ड्रैकोनाइट्स हमारे दुश्मन नहीं हैं, लेकिन मैं ये देखना चाहता हूँ कि तुम सब उस सिचुएशन को कैसे संभालते हो। वहाँ पर मौत का खतरा भी होगा, इसलिए हो सकता है कि तुम में से कोई जिंदा भी ना बचे।
हाँ, लेकिन इसी वजह से तुम्हें यहाँ पर काफी कुछ सीखने को भी मिलेगा। देखो, इसमें शामिल होने के लिए मैं किसी को फोर्स नहीं करूँगा। अगर तुम लोगों में से किसी को अपने अंदर यकीन नहीं है तो वो यहीं पर रुक सकता है। इसके बाद एनोस सभी स्टूडेंट्स को बाहर बुलाकर उनके ऊपर एक मैजिक करता है, जिससे सभी स्टूडेंट्स का एक क्लोन बन जाता है और ये क्लोन उनसे काफी ज्यादा स्ट्रोंग होते हैं। आगे एक क्लोन तो एक स्टूडेंट को अटैक करके उसे वहीं पर मार देता है, लेकिन फिर एनोस उसे रिवाइव कर कर कहता है कि हमेशा इस फीलिंग को याद रखना। इसके बाद मीशा, साशा और कई सारे स्टूडेंट्स एनोस के पास आकर कहते हैं कि तुमने हमारा क्लोन क्यों नहीं बनाया, जिसके जवाब में एनोस कहता है कि तुम सब लोग उस लेवल से ऊपर उठ चुके हो, लेकिन मेरे पास तुम लोगों के लिए भी एक परफेक्ट ट्रेनिंग पार्टनर है। और बस इतना कहकर एनोस एरकेना को बुला लेता है और कहता है कि अंडरग्राउंड में जाने से पहले तुम्हें गॉड्स के साथ फाइट करने का एक्सपीरियंस चाहिए होगा। और इसके बाद एरकेना साशा और मीशा को अपने साथ एक दूसरी जगह ले जाती है। आगे एनोस एलेनोर और जेसिका को आपस में फाइट करने के लिए कहता है और फिर वो ले और मीसा से कहता है कि तुम लोगों ने ड्रैगन किंग पर जो लव स्पेल का इस्तेमाल किया था वो काफी ज्यादा पावरफुल था और ये मैजिक सभी गॉड्स के ऊपर भी काम कर सकता है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम लोग उसे और ज्यादा पावरफुल बनाओ, जिसका सबसे आसान तरीका होगा कि अगर तुम अपने जैसे ही किसी दूसरे मैजिक यूजर से फाइट करो। और तभी एनोस शीन के साथ मिलकर ले और मीसा का सामना करने के लिए तैयार होता है और कहता है कि देखो, मैं अपनी लव पावर को कंट्रोल करने में बिल्कुल अच्छा नहीं हूँ, इसीलिए अच्छा यही रहेगा कि तुम अपनी पूरी ताकत से फाइट करो। फिर आगे ले और शीन एक दूसरे से फाइट करने लगते हैं, जहां पर ले कहता है कि मुझे आपसे आपकी बेटी के बारे में काफी जरूरी बात करनी है, लेकिन शीन यहां पर उसके सारे अटैक्स को काफी आसानी से ब्लॉक करते हुए कहता है कि मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है और अभी बातें करना बंद करके मेरा सामना करो, क्या तुम्हारे अंदर बस इतना ही दम है, हैं? तो वहीं थोड़ी देर बाद एनोस भी ले से कहता है कि क्या तुम्हें समझ आ रहा है कि शीन तुम्हारे सभी अटैक्स को कैसे रोक पा रहा है, क्योंकि ये उसका लव है। और तभी शीन एक और अटैक करके ले को इंजर्ड कर देता है और ये देखकर अब ले मीसा से मदद मांगते हुए पूछता है कि क्या तुम मेरी मदद कर सकती हो, जिसके बाद मीसा खुद को ट्रांसफॉर्म कर लेती है और वो दोनों साथ में मिलकर एक काफी ज्यादा पावरफुल लव स्पेल से अटैक कर देते हैं, लेकिन शीन उसको अकेला ही रोक लेता है। मगर तभी हम देखते हैं कि धीरे धीरे वो स्पेल और ज्यादा पावरफुल होता जा रहा था, जो देखकर फिर एनोस भी शीन की मदद करने लगता है और देखते ही देखते उनकी बीच की लड़ाई काफी ज्यादा सीरियस हो जाती है। एक तरफ तो दो लवर्स का लव होता है, तो वहीं दूसरी तरफ शीन और एनोस की दोस्ती का लव होता है और दोस्ती वाला लव ही हमेशा जीतता है मेरे दोस्तों। और बस फिर इसी दौरान एनोस उन दोनों से कहता है कि तुम्हारे लव में एक काफी बड़ी कमजोरी है, तुम दोनों को लगता है कि लव में रहना एम्बेरेसिंग है और इसीलिए तुम दोनों का अटैक पावरफुल नहीं है। बस इतना कहकर एनोस और शिन उन दोनों पर अपने लव स्पेल से फायर कर देते हैं, जिससे ले और मीसा वहीं पर हार जाते हैं। फिर यहाँ से सीन शिफ्ट होता है और अगले सीन में हम देखते हैं कि एनोस सभी लोगों को लेकर अंडरग्राउंड के लिए निकलने वाला था, जहाँ पर वो एरकेना को सबके सामने बुलाकर कहता है कि सब लोग सुनो, ये एक गॉड है और यही हमें अंडरग्राउंड तक लेकर जाएगी। और तभी एरकेना ऊपर से एक मैजिक करके नीचे की जमीन को फ्रीज कर देती है, जिससे वहाँ पर अंडरग्राउंड में जाने का रास्ता खुल जाता है। और बस फिर इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है।